Hello everyone, welcome back to ssc mathon time and distance का previous year question series चल रही है। कब आया था? SSC CGL TR 1 2013 में आया था। A man rides at the rate of 18 kilometre per hour, 18 kilometre प्रति घंटे के औसत से एक चल रहा है। वो व्यक्ति 7 किलोमीटर के अंतर, मतलब 7 किलोमीटर के बाद 6 मिनट्स करके एक स्टॉप लेता है, क्योंकि उस, उनको हॉर्स चेंज करना है, ठीक है, घोड़े चेंज करने के कारण उनको 6 मिनट के लिए स्टॉप लेना है। The time that he will take to cover a distance of 90 kilometre, 90 kilometre cover करने में कितना टाइम लगेगा? अब देखो सर, 90 किलोमीटर में कितना 7 किलोमीटर वाला ये फेज़ जो है, कितना 7 किलोमीटर वाला फेज़ मिलेगा सर? 7 से डिवाइड करो, सात एकम सात, सात चार, सात दो चौदह, बारह ऐसा फेज़ मिलेगा, और बारह सात चौरासी होता है, और बाकी 6 किलोमीटर पड़ा रहेगा, ठीक है सर। अब ये जो 12 वाला फेज़ है, 7 किलोमीटर जाने में कितना टाइम लगता है सर? सात बटा अठारह, अठारह किलोमीटर पर आवर का औसत से सात बटा अठारह घंटा, मतलब इंटू मिनट कर लेते हैं, तो छः तीन अठारह, छः दस साठ, तो सात दस सत्तर अपन थ्री इतना मिनट, और इधर 6 मिनट इसके बाद स्टॉप लेता है, तो हर एक 7 किलोमीटर में ये फंडा काम करेगा। तो कितना हो रहा है सर? सेवेंटी प्लस छः तीन अठारह, मतलब एट्टी एट अपॉन थ्री इतना मिनट करके एक बारह, ये बारह, बारह जो फेज़ है वो फेज़ में लगेगा, मतलब एक फेज़ का। फेज़ क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि ये एक स्लॉट है कि 7 किलोमीटर गया फिर स्टॉप ले लिया, फिर 7 किलोमीटर गया फिर स्टॉप ले लिया, फिर 7 किलोमीटर गया फिर स्टॉप ले लिया। तो ऐसे करके 12, अगर 12 फेज़ में कितना टाइम लग रहा है, बारह into eighty eight upon three plus, अब देखो ये जो 6 किलोमीटर जाने में, 6 किलोमीटर जाने में कितना टाइम लगेगा सर? छः अपन अठारह, तो सिक्स अपन अठारह ये घंटे में हो जा रहा है सर, ये समझ लेना ये घंटे में हो जा रहा है, तो इसको मिनट करना है तो 60 से गुना करता है, छः तीन अठारह, छः दस साठ, तो तीन दो छः, तो दस दो बीस मिनट, यहाँ पे 20 मिनट हो रहा है, यहाँ पे कितना हो रहा है तीन चार बारह, तो आठ चार बत्तीस, दो कैरी फॉरवर्ड थ्री, आठ चार बत्तीस, तीन पैंतीस, तो थ्री फिफ्टी टू प्लस दस तीन दस और दो बीस, तो कितना हो रहा है सर थ्री सेवेंटी टू इतना मिनट लग जाएगा। अब ये थ्री सेवेंटी टू मिनट मतलब क्या हो जाता है, घंटे और, अ, ट-, अ, मिनट में हमको कन्वर्ट करना है, तो थ्री सेवेंटी टू अपॉन सिक्सटी कर लेते हैं, तो छः से कितना हो रहा है छः छः के छत्तीस, तो छः घंटा, ठीक है, 360 निकल जा रहा है, तो 360 निकल जाएगा तो 12 मिनट रहेगा, तो 6 घंटा 12 मिनट इज द करेक्ट आंसर। ये क्वेश्चन क्यों इतना डाउटफुल होता है या फिर ये क्वेश्चन क्यों इतना वाइटल होता है सर? एक चीज़ है, ये क्वेश्चन आपको कैलकुलेशन करने में ये जो सेक्शन है यहाँ पे दिक्कत आ जाता है, ठीक है। समझना एक बात, पहली चीज़ अगर एक बार समझ लोगे क्वेश्चन तो आपके लिए ये दिक्कत नहीं होगा। क्यों कह, क्यों कह रहा हूँ ये दिक्कत नहीं होगा? देखो सर एक चीज़ कि पहले सोचो कि 7 घंटे आप कहीं बाइक चला रहे हो, फिर आपको एक चाय के दुकान में टपरी पे खड़ा रहना है, ठीक है, कितना मिनट के लिए? 6 मिनट के लिए। एक चाय खत्म हुआ, फिर आप बाइक चलाने चल रहे हो, फिर 7 किलोमीटर गए क्योंकि रास्ता बहुत ख़राब था, ठीक है, देखो end of every seventh kilometre, ये टर्म बहुत क्रिटिकल है। सात किलोमीटर खत्म होने के बाद ही आप क्या करते हो, स्टॉप लेते हो, चाय या फिर कहीं टिफिन खाने में या फिर किसी को देखने में, वहाँ पे आप रुक जाते हो, ठीक है। तो ये जो फेज़ है सात किलोमीटर वाला, नब्बे किलोमीटर में हम लोग कितना फेज़ ऐसा मिलेगा सर, सात से डिवाइड करते हैं बारह मिल रहा है, मतलब बारह सात चौरासी किलोमीटर के फेज़ में आप स्टॉप लोगे। सर आप क्या कह रहे हो सर, लास्ट वाला जो छः किलोमीटर है उसके बाद क्यों स्टॉप नहीं लेगा सर, वो वाला परमानेंट स्टॉप है, आप तो डेस्टिनेशन में पहुंच ही गए, उसमें आपको ये छः मिनट वाला ब्रेक थोड़ी ना लगेगा, ठीक है, इसीलिए ये छः किलोमीटर रखा गया। अब ये जो सात किलोमीटर वाला फेज़ होता है, सात किलोमीटर के बाद छः मिनट का ब्रेक, ये टोटल कितना टाइम लेता है सर, ये टाइम लेता है सत्तर अपॉन थ्री मिनट प्लस छः मिनट। छः मिनट किस लिए सर, ये छः, ये देखो छः मिनट का ब्रेक दिया हुआ है, तो इसको कैलकुलेशन करते हैं तो क्या मिलता है सर, eighty eight upon three minute मिल जाता है हमें। अब sir eighty eight upon three minute तो एक फेज़ के लिए मिल रहा है, मतलब सात किलोमीटर वाला एक फेज़ के लिए मिल रहा है, हमें बारह फेज़ का कैलकुलेशन करना है, बारह into eighty eight upon three, ये वाला कैलकुलेशन हमने कर लिया। सर जैसे ही ये वाला कैलकुलेशन हमने कर लिया, ये वाला कैलकुलेशन, ठीक है, जैसे ही हमने ये कैलकुलेशन कर लिया हमारा काम खत्म हो गया। नहीं सर, एक छः किलोमीटर बचा हुआ है सर, वही छः किलोमीटर हमने हिसाब किया, कौन सा वाला है सर, ये वाला छः किलोमीटर, ये वाला छः किलोमीटर हमने कैलकुलेशन किया, सिक्स अपॉन एट्टीन, ये कितने में आ गया सर, घंटे में आ गया, इंटू साठ कर लेता है तो मिनट में आ गया, तो बीस मिनट यहाँ पे लग रहा है, तीन सौ बावन मिनट यहाँ पे लग रहा है, तो जुड़ जुड़ दे जुड़ दिए तो जोड़ दिए तो कितना हो गया सर, जमा करने से तीन सौ बहत्तर मिनट आ गया। अब तीन सौ बहत्तर मिनट बराबर छः घंटा बारह मिनट, सर वही तो आंसर है option number two. Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.